प्रश्न अठारह, महत्तम समापवर्तक निकालें। प्रश्न अठारह का क, आठ बारह, तो आठ बारह का महत्तम समापवर्तक निकालना है। तो महत्तम समापवर्तक कैसे ज्ञात करते हैं? तो देखिए जो बड़ा है यानी बारह आठ से बड़ा है तो बारह को आठ से भाग देंगे। बारह को क्या करेंगे? आठ से भाग देंगे, यानी बड़ा संख्या को छोटा संख्या से भाग देंगे। तो बारह आठ से बड़ा है यानी बारह को आठ से भाग देंगे, तो आठ गुना एक आठ लगेगा, बारह में से आठ गया चार, तो बारह को आठ से जब भाग देंगे तो आठ गुना एक आठ लगाएंगे, क्योंकि आठ दूना सोलह, बारह से ज़्यादा हो जाएगा, तो आठ गुना एक आठ, बारह में से आठ घटाएंगे तो चार आया। अब देखिए चार जो है शेषफल है, तो चार तो आठ से लगेगा नहीं, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, चार से आठ को लगाएंगे, किसको? आठ से चार नहीं लग रहा है, तो अब क्या करेंगे, चार से आठ को लगाएंगे, यानी आठ को अब यहाँ पे लिख लेंगे, यानी शेषफल से अब जिससे भाग दे रहे थे उसको अब लगाएंगे, यानी उसको भाग देंगे। शेषफल से जिससे भाग दे रहे थे उसको अब भाग देंगे, यानी चार से आठ को लगाएंगे, तो चार दूना आठ कट जाएगा, आठ में से आठ गया शून्य, तो देखिए शेषफल शून्य आ गया है। इसका मतलब शेषफल शून्य कौन लाया? चार लाया, तो चार हो जाएगा मसा। ये देखिए चार हो गया महत्तम समापवर्तक, मसा कौन हो गया? चार, ठीक है। तो जो शेषफल को जो शेषफल को शून्य लाया है जो भाजक, वह हो जाता है महत्तम समापवर्तक। तो चार आठ बारह का महत्तम समापवर्तक कौन होगा? चार होगा, तो इसका उत्तर आएगा चार। तो लिखेंगे अतः महत्तम समापवर्तक बराबर हो जाएगा चार। तो आठ बारह का महत्तम समापवर्तक क्या होगा? चार होगा। तो इस तरह से महत्तम समापवर्तक ज्ञात करते हैं। ख ख में है छः कॉमा नौ, तो क्या करेंगे, दोनों का महत्तम समापवर्तक निकालना है, तो बड़ा संख्या को छोटा संख्या से भाग देंगे, यानी छः से नौ को भाग देंगे, तो छः गुना एक छः हो गया, नौ में से छः घटाएंगे तो तीन आ जाएगा। अब देखिए छः से तीन तो लगेगा नहीं, छः से तीन लगेगा नहीं क्योंकि छोटा है। तो अब क्या करेंगे, छः से तीन नहीं लग रहा है तो तीन से छः को लगाएंगे, ठीक है, यानी शेषफल से जो भाजक है उसको भाग देंगे तो तीन दूना छः हो जाएगा, छः में से छः गया शून्य, तो देखिए शेषफल शून्य आ गया है। तो कौन लाया शेषफल शून्य, ये लाया तीन, यानी अंतिम भाजक कौन है, तीन है। तो ये हो जाएगा मस, यानी महत्तम समापवर्तक, किसका, छः और नौ का। तो छः और नौ का मस हो जाएगा तीन, तो लिखेंगे अतः महत्तम समापवर्तक बराबर तीन। ग पच्चीस पैंतीस, तो पच्चीस से पैंतीस को भाग देंगे तो पच्चीस गुना एक पच्चीस होता है, तो पच्चीस पैंतीस का क्या निकालना है, महत्तम समापवर्तक। तो बड़ा संख्या को छोटा संख्या से भाग देंगे, यानी पैंतीस को पच्चीस से भाग देंगे तो पच्चीस गुना एक पच्चीस लगेगा, पैंतीस में से पच्चीस घटाएंगे तो दस आ जाएगा, पैंतीस में से पच्चीस को घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, दस, ठीक है। अब दस देखिए पच्चीस से तो लगेगा नहीं क्योंकि छोटा है दस पच्चीस से, तो अब दस से पच्चीस को लगा देंगे, यानी शेषफल से जो भाजक है उसको भाग देंगे, तो दस दूना बीस लगा देंगे, ठीक है, दस दूना बीस, तो पच्चीस में से बीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए दस या तीस होता है तो पच्चीस से ज़्यादा हो जाएगा, और दस गुना एक दस होता है तो बहुत छोटा हो जाएगा, इसलिए दस दूना बीस लगाएंगे तो पच्चीस में से बीस घटाएंगे तो पाँच आ जाएगा। अब पाँच क्या है, छोटा है दस से तो नहीं लगेगा, तो अब क्या करेंगे, पाँच से दस को भाग देंगे यानी लगाएंगे, तो जो शेषफल आया पाँच, उससे जो भाजक है दस उसको भाग देंगे तो पाँच दूना दस हो गया, तो दस में से दस घटाएंगे तो क्या आ जाएगा, शून्य। तो देखिए ये अंतिम भाजक कौन है जो शून्य लाया है, तो अंतिम भाजक हो गया पाँच, इसका मतलब पाँच जो होगा मसा होगा, यानी महत्तम समापवर्तक कौन होगा, पाँच। तो पच्चीस और पैंतीस का महत्तम समापवर्तक हो जाएगा पाँच, तो लिखेंगे अतः मसा बराबर पाँच, तो इसका उत्तर आएगा पाँच।
प्रश्न उन्नीस, लघुत्तम समापवर्त्य निकालें। प्रश्न उन्नीस का क, आठ बारह, तो आठ और बारह का लघुत्तम समापवर्त्य निकालना है। तो इस तरह लिख लेंगे आठ कौमा बारह। अब देखिए दो से दोनों कट रहा है, दो चौक आठ, दो छक बारह। देखिए दो से दोनों कट रहा है तो दो से भाग देंगे दोनों को, दो से आठ कितना बार में कटता है, चार बार में, तो दो से दोनों को भाग देंगे तो दो चौक आठ, दो छक बारह। फिर दो से कट रहा है, दो दूना चार, दो तिया छः। देखिए दो से फिर कट रहा है, दो दूना चार, दो तिया छः। अब देखिए दो और तीन नहीं कटेगा किसी से, कोई भी संख्या से, एक को छोड़ करके, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, लिखेंगे अतः लस यानी लघुत्तम समापवर्त्य, तो लस बराबर हो जाएगा यानी लघुत्तम समापवर्त्य बराबर हो जाएगा दो गुना दो गुना दो गुना तीन बराबर, देखिए ये जो बाहर बाहर है उसको गुना कर देंगे तो दो गुना दो गुना दो गुना तीन, बाहर जो भी है उसको गुना कर देंगे तो दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ तिया चौबीस। तो आठ बारह का लघुत्तम क्या हो गया, चौबीस। आठ बारह का लघुत्तम हो गया चौबीस, यानी लघुत्तम समापवर्त्य हो गया चौबीस, आठ बारह का। ख आठ बीस, तो आठ और बीस का लघुत्तम निकालना है यानी लघुत्तम समापवर्त। दो से लग रहा है, दो चौक आठ, दस दूना बीस। देखिए दो से दोनों कट रहा है, दो से दोनों कट रहा है, दो चौक आठ, दस दूना बीस, ठीक है। दो से आठ चार बार में कट रहा है और दस दूना बीस। फिर दो से कट रहा है, दो दूना चार, दो पचे दस, दो दूना, देखिए दो से चार कट रहा है दो बार में और दस कट रहा है पाँच बार में, तो दो से लगा देंगे फिर दो दूना चार, दो पचे दस। अब देखिए दो और पाँच अब नहीं कट रहा है दो से या तीन से, किसी भी संख्या से नहीं कट रहा है एक को छोड़ करके, तो अब आगे अब इसको भाग नहीं लगाएंगे तो लघुत्तम हो गया, तो लिखेंगे अतः लस यानी लघुत्तम समापवर्त्य बराबर दो गुना दो गुना दो गुना पाँच बराबर दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ पचे चालीस।
दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ पचे चालीस। तो लघुत्तम क्या आ गया? चालीस। आठ और बीस का लघुत्तम क्या होगा? चालीस होगा। तो जो बाहर है उसको गुना कर देंगे, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ पचे चालीस। तो आठ बीस का लघुत्तम हो गया चालीस। ग इक्कीस कॉमा पैंतीस, तो इक्कीस और पैंतीस का लघुत्तम निकालना है, तो इस तरह लिख लेंगे। अब देखिए दोनों कौन सा संख्या से कट रहा है, तो दोनों जो है दो से नहीं कटेगा, तीन से सिर्फ इक्कीस कट रहा है, पैंतीस तीन से नहीं कटेगा तो तीन से नहीं लगाएंगे, चार से भी नहीं कट रहा है दोनों, पाँच से भी नहीं कट रहा है, सिर्फ पैंतीस कट रहा है पाँच से, छः से भी नहीं कट रहा है, सात के पहाड़ा में दोनों आ रहा है, सात या इक्कीस, सात पचे पैंतीस, तो सात से लगा देंगे, ठीक है, सात से दोनों कट रहा है, सात या इक्कीस, सात पचे पैंतीस। अब देखिए तीन और पाँच किसी भी संख्या से नहीं कट रहा है, एक को छोड़ करके, तो अब लघुत्तम निकाल लेंगे इसका। तो लघुत्तम समापवर्त्य बराबर हो गया सात गुना तीन गुना पाँच। देखिए जो बाहर बाहर है उसको गुना कर लेंगे, सात गुना तीन गुना पाँच, तो सात या इक्कीस, इक्कीस पचे हो जाएगा एक सौ पाँच, इक्कीस पचे एक सौ पाँच, तो सात या इक्कीस, इक्कीस पचे हो गया एक सौ पाँच, तो इक्कीस और पैंतीस का लघुत्तम हो जाएगा एक सौ पाँच।